आप इसका फर्स चेप्टर किसका कंपीटर सुब्सेट का फर्स चेप्टर कंप्लीट कर चुके हैं और मैंने आपको नोट्स भी कंप्लीट करके दे चुके हैं तो आप अप कंप्लीट करने अपने लेक दे Oops के फर्स चाइंड करीए और टुडव तो आपने दीखे हुनगे कि दिफरेंट थे कंप्यंटर होते हुँट हुगि के ददी आप अगर आपने हॉस्पिटल वगेर में कंप्यूटर देखे होंगे तो उनका डिजाइन थोड़ा अलग होगा तो आज ऐसे ही हम डिफ्रेंट टाइप के कंप्यूटर की बात करेंगे इस चैप्टर में तो लेट्स वी स्टार्ड रेडिंग ओके okay now read most popular and multi-purpose computer okay now a personal computer pc what the full form of pc personal computer is the most popular and multi-purpose computer okay जो personal computer रहता है हम उसका multi-purpose में यूज करते हैं बहुत सारी चीजों में so there are two models of pc's personal computer की कितने model से two car desktop and mini tower यह देखिए यह desktop model है यह और यह आपका mini tower model अपने mostly देखा हो गया आपकी school में पर ऐसी computers हैं तो यह कौन से होंगे mini tower model और desktop model यह बहुत अभी use होते हैं पर यह बहुत old हो गए आपने अगर cyber cafe में अगर आप गए हूँ तो आपने इस type की model देखे होंगे now start next the mini tower model is the latest one यह जो आपका है किस नाम से भी जानते हैं Pentinum sorry Pentium not a Pentinum Pentium और P4 depending on its man components now types of computer अब हम पढ़ेंगे कितने types की computer होते हैं first one is personal computer इसको हम बोलते PC यह बोलेंगे PC personal computer second one one is Macintosh Macintosh second one is Macintosh computer okay strings now second page then third is laptop model laptop आपके घरों में भी होंगे laptop आपने mostly जगे देखे होंगे कि आजकल किस टाइप के computer का यूज करने लगे laptop तो इस टाइप कर देखे इस टाइप का होता है laptop आपने देखा ही होगा mostly लोगों के पास laptop model ही होता है next fourth one is super computer ओके तो हमने 4 टाइप की personal computer तो यह आपके चार टाइप हो गए a man hidden computers चीक है there are some hidden computers built within some machines कुछ ऐसे हैं जो hidden computers है this is the eye testing machine यह भी एक क्या है एक computer ही है जो mostly हम लोग इसको यूज नहीं करते हैं कहां यूज होते है scientific research बगर में जैसे यह eye testing के लिए यूज होता है these are automatic tailor machine मतलब ATM आपने ATM तो देखे होंगे तो ATM is also a computer तो ATM भी computer है यह रेखे robot has an computer in place of its brain जो रोबोट है has a computer in place of its brain जो उसको brain रहता है उसमें एक computer होता है जो रोबोट रहता है तो एक robot भी यह क्या है computer है ओकी नाव नेक्स्ट टाइब सॉप मोनिटर अब हम किसके बारे में पढ़ेंगे टाइब सॉप मोनिटर अब हम फोर टाइब के मोनिटर देखेंगे मोनिटर क्या होते हैं जो हमको स्क्रीन दिखाई देती है आपके TV में जो स्क्रीन दिखाई देती है वो होता है आपका monitor आज हम उसी के बारे बढ़ेंगे कि यह कितने टाइब के होते हैं एक तो होता है monochrome monitor this one इस ट्राइब कर दिखता है और color monitor आपका इस ट्राइब कर दिखता है दैन LCD LCD monitor और होता है LED monitor अब आपने देखेंगे जो हमको अगर कंपिटर से कुछ चीज प्रिंट लीना है अगर आपने कुछ वर्क किया तो अगर आप प्रिंट लेना चाहते हैं किसके help से लेते हैं printer printer एक output device है जो हमें प्रेंट करके देती है processing करने के बाग तो देर आर थ्री में टाइस ओफ प्रेंटर रोक्य कितने टाइप होते हैं printer के फास्टेस पीडिंटर यह देखिए यह जो dot है हमारी स्कूलों में भी होता है इसमें इंक का यूज होता है लेजर प्रिंटर लेजर प्रिंटर जो होता है यह लेजर लाइट की थ्रू वर्क करता है इसको क्या बोलते है लेजर प्रिंटर so how many types of printer three main types first is dot matrix second is inkjet and third is laser now call our points what is the full form of pc a personal computer pc means personal computer is the most popular and multi-purpose computer यह बहुत जदो popular है यह multi-purpose है बहुत सारे चीजों में काम करने के लिए हम इसका यूस करती है इसलिए इसका क्या क्या क्यों इसको multi-purpose बोलते है the cause it is used for more more working multi-purpose multi मतलब ही समझ में आ रहा है आपको कि यह बहुत सारे जगह इसका यूस होता है चाहिए आपका बैंक हो hospital हो railway station हो ticket के लिए आपको booking करने के लिए हो तो यह सब का use कौन से computer में होता PC personal computer ना second is two model of PCs called desktop and mini tower तो PCS के कितने model है two type one is desktop and second one is mini tower ना robot has a computer in place of its brain जो robot होता है उसके mind में उसके brain में क्या होता है computer होता है ना what is the whole form of LCD अभी हमने पढ़ा है liquid crystal display okay children तो आज हमने class fourth का second chapter पढ़ा है computer का I hope all student understand this chapter so please revise this chapter and